बरारी थाना क्षेत्र के मुस्तफापुर गांव के रहने वाले प्लम्बर मिस्त्री मोहम्मद गुड्डू को देर रात अपराधियों ने गोली मारकर घायल कर दिया, जिसके बाद परिजनों ने घायल को इलाज के लिए जवाहरलाल नेहरू चिकित्सा अस्पताल में भर्ती कराया। मोहम्मद गुड्डू को अपराधियों ने पीठ में गोली मारी है। घायल ने बताया कि रात में खाना खाने के बाद टहलने के लिए मायागंज की तरफ गया हुआ था। टहलकर जब वह घर वापस जा रहा था तब घर के करीब घात लगाए अपराधियों ने पीछे से गोली मार दी। उसने बताया कि एक सप्ताह पहले घर के पास नशा करने वाले कुछ युवकों से उसकी झंझट हुई थी, जिसको लेकर उन लोगों पर ही गोली मारने की बात मोहम्मद गुड्डू के द्वारा की जा रही है। वहीं घटना को लेकर बरारी पुलिस मामला दर्ज कर छानबीन में जुट गई है। अखिल भारतीय मारवाड़ी महिला समिति भागलपुर शाखा के द्वारा 30 जुलाई एवं 31 जुलाई को तीज धमाका एग्जीबिशन का आयोजन होटल विनीत में किया जा रहा है। यह जानकारी संस्थान के अध्यक्ष सुनीता सर्राफ ने दी। उन्होंने कहा, मेले में खाने पीने के सामान के अलावा घर की सभी जरूरी सामान के स्टॉल भी लगाए जाएंगे। साथ ही मनोरंजन के लिए झूले और सेल्फी पॉइंट भी बनाए जाएंगे। संस्था के अध्यक्ष सुनीता सर्राफ ने लोगों से अपील की है कि इस एग्जीबिशन मेला में सभी ज्यादा से ज्यादा संख्या में आए और इस तीज धमाका एग्जीबिशन का आनंद लें। आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में कन्वेनर के रूप में निशा सर्राफ, अरुणा सिंघानिया, जूही केजरीवाल, ज्योति खेतान मौजूद थी।
लेडीज़ लोग जो घर में काम करती हैं वो बाहर नहीं आ पाती हैं, वो अपने हुनर को यहाँ पे एक पहचान दे पाती हैं और वो जो भी एक्टिविटी उनका रहता है वो बनाती हैं, यहाँ पे दिखाती हैं, एक्सप्लोर करती हैं, उससे उन लोगों का मनोबल बढ़ता है।
भागलपुर में स्मार्ट सिटी परियोजना के तहत जवाहरलाल मेडिकल कॉलेज अस्पताल के सामने नाइट शेल्टर होम जल्द चालू होगा। इस नाइट शेल्टर होम में 100 बेड के साथ कैंटीन पार्किंग की अच्छी व्यवस्था की जाएगी। कैंटीन में मरीज के परिजनों को सरकारी मूल्य पर खाना उपलब्ध कराया जाएगा। इस संदर्भ में जब नगर आयुक्त डॉक्टर योगेश कुमार सागर से बात की तो उन्होंने कहा, सैंडिस कंपाउंड के साथ साथ इसे भी जल्द चालू कर दिया जाएगा।
ये भी स्मार्ट सिटी से ही एक योजना है नाइट शेल्टर की। सौ बेड का जो है पूरा रैन बसेरा है, इसमें कैंटीन का भी प्रावधान है और पार्किंग की भी सुविधा है। इसको हम लोग सैंडीज पार्क के साथ ही साथ एजेंसी जो होगी एक ही चिन्हित कर रहे हैं, उसी को जो है आउटसोर्सिंग पे देंगे। इसका ई ऑक्शन हम लोग निकालने जा रहे हैं। एक माह के अंदर ही सारी प्रक्रिया खत्म हो जाएगी संभवतः, और ये जल्दी जल्द जल्द से ही जो है मरीजों को और उनके परिजनों को इसका लाभ जो है वो मिलेगा।
अपना प्यार पाने के लिए एक प्रेमिका जहर लेकर प्रेमी के घर पहुंच गई और अपने प्रेमी से कहने लगी कि तुम अगर शादी नहीं करोगे तो हम तुम्हारे घर के चौखट पर ही जहर खाकर दम तोड़ देंगे, जिसको लेकर घंटों हाई वोल्टेज ड्रामा प्रेमिका अपने प्रेमी के घर पर करती रही। मामले की सूचना पाकर नाथनगर थाना के पुलिस प्रेमिका और प्रेमी को साथ में थाना ले आई। वहीं दोनों प्रेमी और प्रेमिका नाबालिग हैं। प्रेमिका ने बताया कि वो सुल्तानगंज की रहने वाली और प्रेमी नाथनगर का रहने वाला है। एक शादी में दोनों की दोस्ती हुई थी जो प्यार में बदल गई, जिसके बाद प्रेमिका ने शादी की बात अपने प्रेमी के सामने रखी और प्रेमी तो तैयार हो गया, लेकिन प्रेमी के घर वाले राजी नहीं हुए।
क्या नाम है तुम्हारा?
तारा कुमारी।
घर कहाँ है?
शाहाबाद।
हैं?
सुल्तानगंज शाहाबाद।
कैसे मुलाकात हुआ था इससे?
ऐसे शादी में गए थे।
अच्छा।
ऐसे ऐसे हो गया नंबर दिया तो बोलिए हम मेरा बहन से बातचीत करता था। मेरा बहन गया तब हमसे कर रहा था।
नवगछिया के खरीक रेलवे स्टेशन पर कैपिटल एक्सप्रेस ट्रेन से कटकर दो महिला और एक बच्चे की दर्दनाक मौत हो गई। मृतक में रेखा देवी 50 वर्ष, पति बूचो, घर मददपुर, धर्मशिला देवी, पति साजन कुमार सिंह, गोलपाड़ा, थाना रुपौली, जिला पूर्णिया। वहीं बच्चा राजवीर, पिता साजन कुमार, घर गोलपाड़ा का रहने वाला बताया जा रहा है। सभी लोग सुबह घर से ट्रेन पकड़कर खगड़िया जाने के लिए निकले थे। बताया जा रहा है कि इसी दौरान ट्रेन में चढ़ने के क्रम में तीनों लोग ट्रेन की चपेट में आ गए और तीनों की मौत घटनास्थल पर ही हो गई। वहीं घटना के बाद रेल पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए नौगछिया अनुमंडल अस्पताल भेज दिया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू पर हुए अमर्यादित टिप्पणी के बाद सदन में हुए हंगामे को लेकर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने बिहार के अलग अलग जिले में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और स्मृति ईरानी का पुतला दहन किया। इसको देखते हुए कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने भागलपुर स्टेशन चौक पर भी केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी का पुतला दहन किया। कांग्रेसी कार्यकर्ताओं ने कहा कि सोनिया गांधी से इस प्रकार के वार्तालाप कहीं से भी सही नहीं है। वहीं उन्होंने बीजेपी पर भी तंज कसते हुए कहा कि जब बीजेपी सरकार विफल साबित हो जाती है, तब पुलिस को आगे कर देती है। यही नहीं, उन्होंने बीजेपी के केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी सोनिया गांधी से हुई नोकझोंक पर भी सवाल उठाया और कहा कि सोनिया गांधी से माफी मांगनी चाहिए।
परिवार की भद्र महिला जिसके खिलाफ वर्षों से ये लोग व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी चलाकर अश्लील बातें लिखते कर रहे, बोलते रहे, लिखवाते रहे अपने कार्यकर्ताओं से, उसके साथ स्मृति ईरानी ने जिस तरह का व्यवहार सदन में किया वह दुर्भाग्यपूर्ण है। उस परिवार ने जो देश के लिए कुर्बानियां दी है वो याद करने की जरूरत है। देशवासियों को ये समझने की जरूरत है।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद भागलपुर द्वारा स्थानीय हड़ियापट्टी स्थित कार्यालय पर प्रेस वार्ता की गई, जिसमें विश्वविद्यालय की समस्याओं और आंदोलन की रूपरेखा के बारे में बताया गया। विश्वविद्यालय संयोजक आशुतोष सिंह तोमर ने कहा कि सिर्फ भागलपुर ही नहीं बल्कि बिहार के तमाम विश्वविद्यालय की अराजक स्थिति के लिए राजभवन और सरकार संयुक्त रूप से जिम्मेवार है। आंदोलन के संबंध में उन्होंने बताया कि सेशन लेट, परीक्षा रिजल्ट एवं छात्रों की अन्य समस्याओं को देखते हुए अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद ने अब तक विश्वविद्यालय बंदी जैसे कदम से परहेज किया है। उसके जगह पर रचनात्मक आंदोलन किया गया है। विश्वविद्यालय संयोजक ने बताया कि आंदोलन की रूपरेखा तैयार कर ली गई है। विभिन्न कैंपस में जल्द आंदोलन प्रारंभ होगा।
उद्देश्य हमारा ये है कि राजभवन जल्द से जल्द यहाँ नियमित कुलपति का बहाली करे। हम लोग विद्यार्थी परिषद के माध्यम से अलग अलग प्रकार के आंदोलन पूर्व में करते आए हैं और आगे भी अभी करेंगे ही। हम लोगों ने पोस्ट कार्ड भेजो आंदोलन और कुलपति खोजो अभियान, पोस्टर लगाओ अभियान, इस प्रकार का आंदोलन किया है। हम लोगों ने बंदी नहीं किया क्योंकि अभी छात्र खुद त्रस्त हैं, कुलपति हैं नहीं, सेशन लेट है, परीक्षा हो नहीं रही है। इस वजह से अगर हम लोग बंदी करते हैं तो छात्रों को परेशानी होगी, इस वजह से हम लोग बंदी के पक्ष में नहीं हैं। लेकिन अलग अलग तरीके से आंदोलन हम लोग अभी भी कर रहे हैं और हम।
युवा शक्ति संगठन की ओर से आठवां senior men's and women's state rugby football championship का आयोजन सैंडिस कंपाउंड भागलपुर में 30 जुलाई से 1 अगस्त तक होने जा रहा है। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि के रूप में ग्रामीण विकास मंत्री, रग्बी खेल संरक्षक बिहार सरकार के मंत्री श्रवण कुमार रहेंगे। इस तीन दिवसीय रग्बी फुटबॉल एसोसिएशन के आयोजन में 26 बालक वर्ग की टीम एवं 18 बालिका वर्ग की टीम भाग लेगी, जिसमें बिहार के कई जिलों के खिलाड़ी भाग लेंगे। आज के प्रेस कॉन्फ्रेंस में युवा समाज सेवी विजय कुमार यादव के अलावा सुमित मुखर्जी उर्फ मामू, भागलपुर rugby secretary Rajgaurav, Bihar rugby develop पदाधिकारी गौरव चौहान, भागलपुर रग्बी कोच कुणाल कर्ण के अलावा खेल पदाधिकारी एवं दर्जनों खिलाड़ी मौजूद थे। सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के वार्ड नंबर 17 पटेल नगर के रहने वाले जंगली यादव के 20 वर्षीय पुत्र सुमंत कुमार उर्फ सुमन की अज्ञात अपराधियों द्वारा सुबह तीन बजे गोली मारकर हत्या कर दी गई। परिजनों द्वारा इसकी सूचना स्थानीय थाना सुल्तानगंज को दी गई। सुल्तानगंज पुलिस घटनास्थल पर पहुंचकर शव को अपने कब्जे में लेकर मामले की जांच कर रही है। परिजनों द्वारा बताया जा रहा है कि सुमंत कुमार उर्फ सुमन बिहार पुलिस तथा आर्मी में जाने की तैयारी कर रहा था।